आज में लेकर आई हूँ आपके लिए ऐसा रामबा नुस्खा जो आपके लटके हुए पेट को मात्र पंद्रा दिन में अंदर करतेगा अगर आप भी lockdown में फसे हुए हैं और अपने belly fat से अपने बढ़ते हुए वजन से day by day tension में आते जा रहे हैं तो don't worry आज का मेरा ये रामबा नुस्खा आपके बढ़ते हुए वजन को कंट्रोल करने के साथ साथ आपकी लटके हुए पेट को बिलकुल अंदर करेगा आपके चर्वी को मौम की तरह पिगलाएगा इन फाक्ट पेट ही नहीं अगर आपके शरीर में आपके कंधे आपकी बाजू आपकी थाइस आपका side fat आपका bra fat जहां भी आपके शरीर में fat है उसको बहुत अच्छे तरीके से पिगलाने का काम करेगा इस नाच्छल तरीके को follow करके आप अपने 40 की कमर हो या 36 की हो तो easily 3 से 4 इंचिस कम कर सकते हैं और एक महीने में आप अपना 5 से 6 किलो बजन घटा सकते हैं और इसके साथ one second एक good news भी है ये good news है कि अगर आपको diabetes है अगर आपको PCOD की समस्या है या hypertension है या कोई भी ऐसी problem है ज जादा वोकाउट नहीं कर सकते तो भी आपको घबराने की जुरूएत नहीं क्योंकि आज का मेरा ये रामबानुसका आपकी वजन को बहुत अच्छ तरीके से कंट्रोल करेगा और इतना विजिवल रिजल होगा कि आपके जानने वाले भी आपसे पूछने लगेंगे कि आ अपको अपना होमवक करना है होमवक के ही है कि चानल को सब्सक्राइब, वीडियो पसंद आ तो लाइक करना है और जम कर शेय करना है क्योंकि ये लॉग डौण में दूसरों का भला कर तो यह ये वीडियो शेय कर के तो चालिए, बढ़ते हैं वीडियो के तरादाब Guys, हमारा first process क्या है अपने पेट को अंदर श्रेंक करना हमारी biggest mistake क्या होती है हम लो क्या करते हैं, हम लो क्या करते हैं, बढ़ी फैट को करने के लिए भाली फालो करते हैं, एक्सराइज करते हैं, लेकिन कभी हमने अपनी कोड को यानि अपनी जो टमी है उसके को अंगेज न हो जाता है लेकिन आपका पेट जो है वो बिलकुल खतम नहीं होता और उसको खतम करने के चकर में आपकी स्किन डल पड़ने लगती है, आपकी स्किन मुर्जास ही जाती है तो आज मैं एक ऐसा तरीका बताऊंगी पेट को श्रिंक करने का एंगेज करने का को जो आपके हैं, नोटिस कर रही हête मेरे साइट के कट जिख रहे हैं आजपास साइट के प्रापर दिख रहे है तो आपको प्रॉपर कट दिख रहे हैं दो भ़र य Easy प्रोसस आपको हमेशा करना है जीसे आफ चल रहे हैं तो अपनी पोजीशन सही रखिए छाती Κow Crispate, बहभ हे कंतों को आपके कोर मसल को यानि आपके पेट की मसल को टोन करतेगा एकदम टाइथ करतेगा इतना वहत्री और इतना एफेक्टिव तरीका है ना जो आपके लटके हुए पेट को बहुत जल्दी श्रिंग करेगा तो प्लीज इसको ट्रॉय करें चलिए अब बढ़ते हैं अपनी सेकिं चर्पी को पिलाने का काम करेगा स्पेशली अगर आपको PCOD पेशंट है आप डाइबिटिक पेशंट है थायरेट है आपको या हाइपर टेंशन है या फिर आपको कोई भी समस्या है या फिर आप डिलिवरी के बाद जो आपका पेट लटक गया है अपना आपका जो लोग अड़ हो गए है उनसे मुझे इसके फायदे जरूर शेयर करने चाहिए और स्पेशली इस लॉक्डाउन ताइम में जब हमारे घर में बहुत तरह के पकवान बन रहे हैं और हमारी नाग हमेशा किचन के तरफ खुसी रहती है तो प्लीज उस पकवानों को ट्राय करि अपने dream physique perfect drug सकते हैं यह बिल्कुल नाचोल है कैसे नाचोल है चलिए जान लेते हैं यह बिल्कुल तीन इंग्रीडियंट जो इफेक्टिव है उनसे मिलके बना है फोस्ट है गार सीन्य कमभूजिया जो वाइटमिन C का बहुत अच्छा सोर्स होता है जो आपके वेट लॉ इस में दूसरा इंग्रीडियंट है green coffee extract green coffee extract आपके metabolism rate को fast करते हैं आपने नोटिस करा होगा जिन लोगों को थारे होता है वो कहते हैं कि हमने पानी पिया तो भी मारा शरीर फूल जाता है exactly क्योंकि उनका metabolism rate बहुत slow हो जाता है और आज कर हम घर पर है कोई physical activity नहीं कर रहे है तो ऐसे time period पे आपका वजन बढ़ता जा रहा है और आपका metabolism बहुत slow हो गया हमेशा अपको blotting की acidity की चाती में जलन की समस्या फेस करनी पड़ रहे है तो अगर आप इसको intake करेंगे तो आप नोटिस करेंगे कि आपका metabolism बहुत इच्छे से fast हो गया है अगर आप भी अपन तो अपको पूल जाएगा बिल्कुल नहीं जो आज वार्केशन को बूस्ट करेगी आपके जिद्धी चर्वी को पिखलाएगी आपके metabolism को fast करेगी तो ये वो वाले slimming पिल्स नहीं है जो आप मार्किट में अननाश्रल वाले मिलती है तो don't worry, easily this को intake करें, delivery अगर आपकी हो आपको बहुत बनेफिट होगा इसमें थर्ड इंक्रीरियन है पिपनिगम जो काले मिर्श में भी पाया जाता है और यह पिपरीन होता है यह हमारे ग्रीन कॉफी अस्ट्राक्ट और साथ में जो दूसरा अगाल सीने कमभुजी है इसकी एब्सॉप्शन को बढ़ाता है हमारे शरीर में हमारे बलड सर्कूरेशन बहुत फास्ट कर देता है जिससे हमारा वेट लॉस जर्नी में हमें बहुत है निलती है आपके डाइजर्शन को बूस्ट करता है तो प्लीज अगर आप भी अपने वेट लॉस जर्नी को और ज़्यादा फास्ट करना चाहते हैं वो भी लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एड कर दिया है अब जान लेते है इसको लेने का सही तरीका आपको इसके एक ताप्लेट लेनी है सुभा खाली पेट नॉर्मल गरम पानी से उसके एक घंटे बादी आपको अपना ब्रेक फास करना है और ऐसे ही शाम के डिनर जब पेले आपको उसके एक टाप्लेट लेनी है तो आपको दो टाप्लिस लेनी है और एक महिने में आपका 5-6 किलो बसंद कम हो जाएगा अगर अबी भी आप अपने बसंद को और तीजी सी कम करना चाहते हैं तो मेरा ये तीसरा हैक ज़रूर फॉलो करें ये फॉलो करना बहुत ही असान है और इतना जाता अच्छा रिज़र देगा कि आपके वेट लॉस जर्णी को और फास्ट कर देगा और बूस्ट कर देगा ये है वरज़र आसन वरज़र आसन के बहुत ज़़दा फायते हैं ये आपके पेट में होने वाली acidity, blotting, आपको curbs और आपका पेट फूलना साथी साथ जोब का पेट बहार आचुका है आपका वज़न बहुत ज़़दा बढ़ रहा है उसको बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल करता है कैसे करना है आपको सुभा जो आपने खाना खाया तो उसके बाद आपको 15-20 मिनट के लिए फॉलो करना है दुपेर के खाना खाने के बाद और रात के खाना खाने के बाद भी starting आपको एक मिनट से करनी है और इसको gradually increase करके 15 मिनट तक लेकर जाना है इसके लिए आप जमीन पर एक दरी बिशा लीजे या आप इसको बेट पे भी फॉलो कर सकते हैं इसके लिए आप अपनी टांगो को पीछे के तरफ फोल्ड कर लीजे फोल्ड करने के बाद अपनी कमर को सीधा करिए और आपने अपने एक पैक के अंगोटे को दूसरे पैक के अंगोटे पर रखना है अपनी AD के बीश में गयाप पनाना है और उस गयाप के बीश में अपने हिप को place करणा है और कम से कम इस position में एक मिनट तक बैठी और gradually उसको increase करके 20 मिनट तक लेकर जाएए आप खुद नोटिस करेंगे कि आपका बढ़ता हो वजन बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल हो रहा है ये आसन आप अपने बच्चों को भी फॉलो करवाएं क्योंकि इस इनको दिमाग भी तेज होगा ये उनकी concentration power को बढ़ाता है, stress को कम करता है और आपको अच्छी नीन देता है और आपका फिजीक बहुत ही अच्छा और ग्रेसफूल हो जाएगा तो जरूर इसको फॉलो करें तो आज का मेरा ये भैतरीन वाला वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करिए कि किसने स्नोवा की बायूसनिंग परचेस करी और किसने वाक्यूम प्रोसेस और ये वाला प्रोसेस फॉलो किया और आपके लगा बदलाव आ रहे हैं या आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुसे बूच सकते हैं बात कर सकते हैं जरूर आपसे लाइशन रखोंगी और आपके सारे सवालों का जवाब दोंगी मिस्स यू, लवी ओल, अपना खयाल रखना अपने श्वरीर के साथ खिरवाद बिलकुर मत करना टेक केर, स्टे हिर्दी